Good morning student देखो हमने chapter start के रखा है photoelectric effect इसके तीन topic हो चुके हैं चोथा topic है experiment related to the photoelectric effect यानि परकास विद्यूत परभाव से समंदित परियोग परकास विद्यूत परभाव से समंदित कुछ experiment है जो हमें पढ़ने हैं तो जो पहला experiment है वो heads experiment तो देखो हर्ज ने क्या किया हर्ज ने एक मेटल ली एक दाथू ली उसके उपर जब उसने प्राभेंगनी परकास आप्तित करवाया तो उसने देखा कि इसके उपर कुछ चमक उत्पन हो गई लेकिन जब ये heads अपना experiment कर रहा था तो उस समय किसी को भी इलेक्टोन के बारे में कोई जानकारी नहीं थी इसलिए ये परकास विदित परबाव की व्याक्या नहीं कर सका तो हर्ज का experiment क्या था कि उसने एक दाथू ली उसके उपर जब प्राभेंगनी परकास आप्तित करवाया जाता है तो उस पर एक चमक उत्पन होती है परन्तो उस समय तक लेक्टोनों की खोज नहीं हुई थी इसलिए ये परकास विदित परबाव की व्याक्या नहीं कर सका देखो इसका जो दूसरा experiment है वो है हालवाक्स experiment या होलवाक्स का परियोग अब इसमें भी दो statement थे पहला statement था कि जब किसी रिनावेशित जिंक पलेट पर पराबेंगनी आप परकास आप्तित करवाया जाता है तो वह है उद्दासीन हो जाती है देखो इसको समझने से पहले मां आपको थोड़ा सा समझ जाता हूँ कि उद्दासीन दनावेशित और इनावेशित वस्तों में क्या फरक है देखो एक example से समझते है कि मान लोग कोई वस्तु है जिसके पास 15 proton और 15 electron है तीक है अब आप जानते हो proton पर चार्ज कितना होता है प्लस C 1.6 into 10 की पावर माइनस 19 कुलाब electron पर कितना चार्ज होता है माइनस C माइनस 1.6 into 10 की पावर माइनस 19 कुलाब अब पूछू कि बताओ इस वस्तु पर total charge कितना है तो कितने proton है 15 एक proton का चार्ज E तो 15 का कितना हो गया 15 E इसी परकार कितने electron है 15 A का चार्ज माइनस E तो 15 का कितना हो गया तो कितना हो गया जीरो तो अब इसको आप बोलोगे उदासी बस्तू तो उदासी बस्तू का मतलब यह नहीं होता बच्चो की वह है उसके पास कोई charge मेही है बलकि इसका मतलब यह है कि इसके पास जितने proton है उतनी ही क्या है elektron तो उदासीन वस्तू वह है वस्तू होती है जिसमें जितने प्रोटोन होते हैं उतने ही इलेक्टोन होते हैं यानि नंबरोप प्रोटोन बराबर हो नंबरोप इलेक्टोन के तो वह है उदासीन वस्तू अब मैं दनावेशित वस्तो की बात करो, इसी वस्तो को लो, इसके पास 15 प्रोटोन है, इसमें से यदि आपने 4 इलेक्टोन रिलीज कर दिये, तो आप इसके पास कितने इलेक्टोन बचे, 11 इलेक्टोन, तो इसका टोटल चार्ज कितना हो गया, प्लस 4 ही, क्योंकि 11 चले तो इसमें आप प्रोटोनों की वर्दी हो गई, और प्रोटोनों की वर्दी हो गई, इसको आप क्या बोलोगे, दनावेशित वस्तो, तो आप क्या बोलोगे, कि इसमें नंबर ओव प्रोटोन ज्यादा हो थे, नंबर ओव इलेक्टोन से, तो इसी पर का रिनावेशित वस अब यह क्या है रिनावेशीत है तो बताओ इसमें नंबर ओफ इलेक्टोन ज्यादा होंगे या नंबर ओफ प्रोटोन रिनावेशीत है तो उसमें क्या होंगे नंबर ओफ इलेक्टोन ज्यादा होंगे अब आप हुझे बताओ जब आपने इस पर प्राभेंगनी परकास तो आप देखू, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि नमबर ओप इलेक्टॉन है और 12 proton है अब आप जैसे जैसे इस electron release करते जाओगे तो देखो जब इसे तीन electron release हो जाएंगे तो क्या 12 electron और 12 proton नहीं हो जाएंगे उस condition में ये वस्तु क्या हो जाएगी उदासीन वस्तु क्या होती है कि number of proton ब्राबर होने चाहे number of electron अब मुझे कमी हो जाएगी यान नंबर ओप proton क्या हो जाएंगे बढ़ जाएंगे कि से number of electron से तो ये कौन सी वस्तु बन जाएगी दनावेशित वस्तु ये दो experiment थे thank you student